साथियों, अप्रेल के महने में हम दो महान विभूतियों की जयनती भी मनाएंगे. इन दोनों ने ही भारतिय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा है. ये महान विभूतियां है महात्मा फुले और बाबा साब आमबेड कर. मात्मा फुले की जैन्ती 11 अप्रिल को है और बाबा साब की जैन्ती हम 14 अप्रिल को मनाएंगे इन दोनों ही महापुरुषों ने भेदभाव और असमानता के खिलाब बड़ी लड़ाई लड़ी मात्मा फुले ने उस दौर में बेटियों के लिए स्कूल खोले कन्या शिशु हत्या के खिलाब आवाज उठाई उन्होंने जल संकर से मुक्ति दिलाने के लिए भी बड़े अभियान चलाए साथियों मात्मा फुले की इस चर्चा में सावित्र भाई फुले जी का भी उलेक उतना ही जरूरी है सावित्र भाई फुले ने कई सामाजिक समस्ताओं के निर्मान में बड़ी भूमी का निभाई एक सिक्षी का और एक समाज सुधार के रूप में उन्होंने समाज को जाग रूप भी किया और उसका होसला भी बढ़ाया दोनोंने साथ मिलकर सत्य सोधक समाज की स्थापना की जन जन के शसक्ति करन के प्रहास किये हमें बाबा साब आमबेड करके कारियों में भी महात्मा फुले के प्रभाव साब दिखाई देते हैं वो कहते भी थे कि किसी भी समाज के विकास का आकलन उस समाज में महिलाओं के स्थिति को देख कर किया जा सकता है। महात्मा फूले, सावित्री बाई फूले, बाबा साब आमबेड करके जीवन से प्रेना लेते हुए, मैं सभी माता, पिता और अभिवावकों से अनुरोद करता हूँ कि वे बेटियों को जरूर पढ़ाएं। बेटियों का स्कूल में दाखला बढ़ाने के लिए कुछ दिन पहले ही कन्या, शिक्षा, प्रवेश उत्सव भी शुरू किया गया है। जिन बेटियों की पढ़ाई किसी वजह से छुट गई हैं, उन्हें दोबारा स्कूल लाने पर फोकस किया जा रहा है। या दिल्ली में बाबा साहब का महापरी निर्वान स्थल मुझे सभी जगहों पर, सभी तिर्थों पर जाने का सौभागी मिला है। मैं मन की बात के स्थोताओं से आगर करूँगा कि वे महत्मा फूले, सावित्री भाई फूले और बाबा साब अंबेड कर से जुड़ी जगहों के दर्शन करने जुरूर जाए। आपको वहां बहुत कुछ सिखने को मिलेगा।